नमस्कार दोस्तों, आज हम ओस्कर कंपनी का ये अल्ट्रा स्लिम टीवी है चौदह इंच का। तो दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे हैं इस तरह का रेनबो आ रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम जो एस टी है एस टी के स्क्रीन से घटाएंगे बढ़ाएंगे, घटाने बढ़ाने के बाद में भी इस तरह का रेनबो और जो ऊपर ऊपर में फोकस दिया है, फोकस को भी कम बेसी करने के बाद में भी जो इस तरह का रेनबो स्क्रीन पर सात रंग जैसा सतरंगी आ रहा है। तो दोस्तों ये जो फॉल्ट है अक्सर वर्टिकल सेक्शन में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों हम सबसे पहले मल्टीमीटर से जो वर्टिकल सप्लाई होता है बाईस वोल्ट, चौबीस वोल्ट, बारह वोल्ट, पाँच वोल्ट जो सप्लाई मिलता है, तो दोस्तों उसको हम सबसे पहले हम चेक करेंगे। और जो 180 वोल्ट जो बेस पर मिलता है उसको भी टेस्ट करेंगे। यहाँ पर जो बेस दिया रहता है बेस पर भी 180 वोल्ट के आसपास इस पर सप्लाई आना चाहिए, वो भी अब सप्लाई कम आने की वजह से भी इस तरह का रेनबो आता है। तो यहाँ पर वर्टिकल सेक्शन में हम सप्लाई चेक करेंगे कि वर्टिकल सेक्शन में सप्लाई सही मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो सबसे पहले हम दोस्तों देखेंगे कि जो ग्राउंड होता है, हीटसिंक प्लेट दिया रहता है, उसको भी शॉर्ट होने की वजह से इस तरह का रेनबो स्क्रीन पर आता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम मल्टीमीटर से वोल्टेज को चेक करेंगे, उसके बाद दिखा देते हैं। यहाँ पर जो देख रहे हैं जो अबरक का पेपर दिया रहता है, अबरक का पेपर कटने की वजह से जो हीटसिंक प्लेट है उसमें टच होता है तो उससे भी रेनबो आता है। उसके बाद में जो कैपेसिटर होता है, कैपेसिटर कोई भी लीक होने की वजह से भी इस तरह का स्क्रीन पर रेनबो आता है। तो यहाँ पर जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर बिल्कुल सही है। सबसे पहले यहाँ से जो जाता है 180 वोल्ट बेस के पास, तो दोस्तों यहाँ पर जो बेस देख रहे हैं यहाँ पर एक सौ एक सौ अस्सी वोल्ट सप्लाई कम ज़्यादा होने की वजह से भी इस तरह का रेनबो आता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम सप्लाई चेक कर लेंगे और उसके बाद में जो सी आर टी बेस है इसको भी ख़राब होने की वजह से स्क्रीन पर रेनबो आता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम मल्टीमीटर को डी सी दो सौ वोल्ट के रेंज में रख लिए हैं और टीवी में सप्लाई दे लेंगे। उसके बाद में हम ये जो ब्लैक वाला लीड है ग्राउंड से और ये जो आईसी के पिन है, ये सात पिन होता है, इसमें हर पिन पर हम वोल्टेज चेक करेंगे, कौन सा पिन पर कितना वोल्टेज मिलना चाहिए। एक और दो पर चौबीस वोल्ट के आसपास मिलना चाहिए और तीन जो होता है ग्राउंड का होता है और इसमें चार पाँच जो होता है बारह वोल्ट सप्लाई मिलता है और सात पर पाँच वोल्ट सप्लाई मिलता है। सारे सप्लाई को हम यहाँ पर चेक कर लेंगे और उसके बाद में यहाँ देख रहे हैं डीसी दो सौ वोल्ट के रेंज में रख लिए हैं और उसके बाद में सप्लाई चेक करें। यदि सप्लाई में कोई तरह का अंतर होता है, सप्लाई कम मिलता होगा तो इस तरह का आईसी शॉर्ट होने की वजह से भी सप्लाई ड्रॉप हो जाता है। तो यहाँ पर देख रहे हैं बारह चौदह वोल्ट के आसपास पे एक नंबर, दो नंबर पिन पर मिल रहा है। यहाँ पर बाईस ले चौबीस वोल्ट के आसपास सप्लाई मिलना चाहिए। और उसके बाद में ग्राउंड तो है बिल्कुल सही है, यहाँ ग्राउंड शॉर्ट नहीं है। और उसके बाद में जो बारह वोल्ट सप्लाई मिलना चाहिए वो बारह वोल्ट सप्लाई बिल्कुल सही मिल रहा है। और पिन नंबर सात पर पाँच पाँच वोल्ट के आसपास सप्लाई मिलना चाहिए तो वो नहीं मिल रहा है दोस्तों। यहाँ पर देख रहे हैं जो बाईस वोल्ट चौबीस वोल्ट के आसपास सप्लाई मिलना चाहिए वहाँ पर चौदह वोल्ट मिल रहा है और जहाँ बारह वोल्ट मिलना चाहिए वहाँ पर ग्यारह वोल्ट के आसपास सप्लाई मिल रहा है। तो दोस्तों इस पीरियड में क्या करेंगे कि जो अठहत्तर जीरो चालीस आई सी है, अठहत्तर जीरो चालीस आई सी को हम चेंज कर लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले ब्लैक जो टीवी का मेन लीड है, मेन लीड निकाल लेंगे और आईसी को यहाँ पर हम चेंज करेंगे। तो दोस्तों ये जो आईसी है, आईसी को अच्छी तरह से निकालेंगे। जो प्रिंट है, प्रिंट कटा हुआ नज़र आ रहा है। तो दोस्तों इसको अच्छी तरह से निकालेंगे ताकि ज़्यादा प्रिंट ना कटे और निकाल कर हम यहाँ पर दूसरा आईसी लगाएंगे। तो देख रहे हैं यहाँ पर कुछ प्रिंट कटा हुआ नज़र आ रहा है जो कि इसको शोल्डर किया हुआ था। और उसके बाद में हम ये जो आईसी है निकाल कर दूसरा आईसी लगाएंगे। तो यहाँ पर हम स्क्रू खोलेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि हीट सिंक से एक जो स्क्रूप है, स्क्रूप में एक प्लास्टिक का कवर दिया हुआ है, दिखाते हैं आपको। और यहाँ पर एक अबरक है। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर दिया हुआ है। बहुत सारा जो चाइना प्लेट होता है इस सब में नहीं दिया रहता है, डायरेक्ट हीट सिंक से रहता है। और जो इसमें है ग्राउंड से जुड़ा हुआ रहता है, जो प्लेट है ग्राउंड से जुड़ा हुआ रहता है, जो चाइना किट है वो अलग रहता है। इसलिए दोस्तों ये सब ध्यान देना है। और यहाँ जो आईसी निकालेंगे, आईसी निकालने के बाद में भी यहाँ पर देखेंगे कि अबरक का एक पेपर दिया रहता है। चलिए यहाँ पर हम आईसी को निकाल लेते हैं। तो दोस्तों ये रहा आपका आईसी, ये अठहत्तर जीरो चालीस नंबर का ये आईसी है और सेम इसी नंबर का हम दूसरा आईसी डालेंगे। तो चलिए इसको हम यहाँ साइड में रख लेते हैं और उसके बाद में हम दूसरा आईसी डालकर टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो आईसी है हम दूसरे प्लेट में डालकर टेस्ट किए हुए हैं, जो कि आईसी बिल्कुल सही है और इसको लगाएंगे हम। तो दोस्तों इसको ध्यान देना है कि आईसी को लगाने से पहले ये जो अबरक का पेपर है इसको लगाना ज़रूरी है कि हीट सिंक से शॉर्ट ना हो। यदि हीट सिंक से शॉर्ट होगा तो भी इस तरह का रेनबो स्क्रीन पर देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये सब बातें को ध्यान देना है, इसलिए कि ये जो कंपनी का अक्सर प्लेट जो आता है इसमें अबरक का पेपर ज़रूर दिया रहता है। तो यहाँ पर इस तरह से आईसी को हम सेट करके और जो आईसी के जितने सारे पिन है, सात नम सात पिन होता है, सातों पिन को हम अच्छी तरह से सोल्डर कर लेंगे यहाँ पर। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर जो कुछ प्रिंट है, प्रिंट कबरा हुआ था, तो इसको अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेना है।
और देखना है, ध्यान देना है कि जितने सारे पिन हैं एक दूसरा पिन वापस में शॉर्ट ना हो, अलग अलग होना चाहिए, नहीं तो शॉर्ट होगा तो एच लाइन का प्रॉब्लम आ जाएगा स्क्रीन पर। तो दोस्तों जितने सारे पिन हैं अच्छी तरह से इसको सोल्डिंग कर लेंगे। और जो प्रिंट कटा हुआ था एक छोटा सा वायर लेकर उस पर हम अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेंगे। तो चलिए इसको हम अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेते हैं और उसके बाद में हम इसको टेस्ट करेंगे, दिखाएंगे। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट बनता है कि आप यदि मेरे इस चैनल पर पहली बार हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो कृपया करके मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर और साथ में बेल घंटी प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों जो सोल्डरिंग किए हुए थे इसको अच्छी तरह से ब्रश ले साफ़ कर देना है, पेट्रोल हो या कोई भी, इसको अच्छी तरह से साफ़ कर देना है। और चिमटा से या पेचकस ले बारीकी से पिन को हम बीच में अलग से इस तरह से कर लेंगे ताकि एक दूसरा पिन वापस में शॉर्ट ना हो, ये सब को ध्यान देना है। और उसके बाद में हम चलते हैं इसको टीवी को ऑन करके देखते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम जितने सारे पिन हैं इसे हम क्लियर हो चुके हैं और बिल्कुल सही है। और उसके बाद में हम इसमें सप्लाई देंगे और स्क्रीन पर देखेंगे किस तरह का फॉल्ट आ रहा है। तो ये रहा टीवी का मेन लीड, इसमें प्लग नहीं दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर हम टीवी में सप्लाई दे दिए। उसके बाद में हम स्क्रीन पर चलते हैं, स्क्रीन पर कैसा पिक्चर आ रहा है। तो दोस्तों देख रहे हैं इसमें रिट्रेंस लाइन का थोड़ा थोड़ा लाइनिंग आ रहा है इसमें। तो नीचे वाला जो स्क्रीन है हल्का सा इसको घुमाकर कम कर देंगे नीचे वाला स्क्रीन से। जैसे धुंधलापन दिखाई देगा तो ऊपर वाला फोकस ले हम मिलाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों ये तो क्लियर हो गया। और यहाँ पर ऑडियो वीडियो केबल लगा लेते हैं। और यहाँ जो है साउंड का है, जितने सारे इसमें केबल है सारे केबल को हम लगा लेंगे। और पैनल वाला केबल को भी लगा लेंगे। जो आगे सेंसर का सर्किट दिया है, सेंसर सर्किट को इसको भी लगा लेंगे। जितने सारे वायर है सारे वायर को जहाँ से निकाले थे वहीं से हम इसको लगा लेंगे। उसके बाद में चलते हैं ऑडियो वीडियो केबल लगाकर। तो दोस्तों यहाँ पर टीवी चल रहा है और ये रहा ऑडियो वीडियो केबल। तो यहाँ जो वीडियो वाला पॉइंट है येलो वाला पॉइंट में लगाएंगे और ऑडियो वाला ब्लैक या वाइट में। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर स्क्रीन पर बिल्कुल पिक्चर सही चल रहा है। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, चलते हैं दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।